दोस्तों निफ्टी में मैंने आपसे कहा था कि निफ्टी में डिमांड शुरू है, डिमांड शुरू रहेगी और निफ्टी बढ़ने वाला है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे कल कंसोलिडेशन किया, पुल बैक लेवल से नीचे आया, लेकिन पुल बैक लेवल को तोड़ के फिर एक बार ऊपर गया है। और कल सेम पोजीशन रह सकती है, अगर यहाँ से नीचे आता है और पुल बैक लेवल को ब्रेक ना करते हुए ऊपर जाता है तो आपको निफ्टी में कंटिन्यूसली बाइंग देखने को मिलेगी। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, निफ्टी गैप डाउन ओपन होता है या फिर यहाँ पे भी ओपन होता है, पुल बैक लेवल के नीचे जाता है और दोबारा पुल बैक लेवल को आकर नहीं ब्रेक कर पाता है, तो आपको यहाँ पे सप्लाई कंटिन्यू होता हुआ दिखाई देगा अपने सपोर्ट लेवल तक, ठीक है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस ये हम कल के ही रखेंगे। यहाँ पे 17,970 का रेजिस्टेंस है, पुल बैक है 17,690 का और सपोर्ट जो है वो है 17,450 का। तो ये लेवल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। आप देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस के आसपास आ चुका है निफ्टी। अगर समझो निफ्टी गैप अप होता है या फिर यहीं से शुरू कर लेता है, गैप अप होता है या फिर यहीं से ऊपर जाता है रेजिस्टेंस लेवल तक, तो यहाँ पे कॉल साइड पे जाना नहीं है, थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि यहाँ से ऊपर जाने के बाद आपको अगर दोबारा से इस तरीके से नीचे आता है और ऊपर नहीं जा पाता है, फिर नीचे आ रहा है, तो यहाँ से हमें पुट साइड पे एंट्री लेनी चाहिए। क्योंकि मैं जो कहता हूँ कि सपोर्ट लेवल पे हमें कॉल साइड पे जाना चाहिए और रेजिस्टेंस लेवल पे हमें पुट साइड पे जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन उसके लिए हमें कंफर्मेशन, आप रेजिस्टेंस लेवल पे भी आप कॉल ले सकते हो, लेकिन कब, अगर इस तरीके से ऊपर जाता है फिर नीचे नहीं आ पा रहा है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे नहीं आ पा रहा है, ऐसे दो बार हो जाता है और ऊपर जाता है और उसका जो वॉल्यूम है वो भी अच्छा खासा रहता है, तो ऐसे सिचुएशन में आप ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हो। उसके लिए आपको कंफर्मेशन देना ज़रूरी है। लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये दोनों मूविंग एवरेज के ऊपर है 15 मिनट में, अगर ये यहाँ से पुल बैक तक आता है तो हमें एक अच्छा खासा ट्रेड कॉल साइड पे मिल सकता है, अगर यहाँ से ऊपर की तरफ घूमता है तो। तो आप यहाँ से अगर ऊपर की तरफ घूम रहा है, अच्छा खासा वॉल्यूम है, नीचे ग्रीन वॉल्यूम अच्छा बन रहा है ये लेवल पे, अगर आपको यहाँ पे दिखाई दिया और यहाँ पे वॉलेटिलिटी भी अच्छी दिखाई दे रही है, स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है कॉल, तो आप तुरंत यहाँ पे देखिए दो बार वेट करने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही नीचे आए, पहली कैंडल ग्रीन बनी, दूसरी कैंडल भी ग्रीन बन रही है, तो दूसरी कैंडल में तुरंत एंट्री ले लीजिए और उसे अपना 25 पॉइंट का टारगेट लगा दीजिए और जल्द से जल्द आप उसमें से बाहर निकलेंगे। देखिए अभी यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल पे समझा दिया, साइकोलॉजी भी बता दी। तो अब थोड़े से पैटर्न के बारे में देखते हैं कि देखिए अगर सपोर्ट लेवल पे अगर या फिर इस पुल बैक लेवल पे या फिर पुल बैक लेवल के नीचे जो भी पैटर्न बनेंगे वो हमें बाइंग साइड के लिए बनेंगे। इसके ऊपर जो भी पैटर्न बनेंगे रेजिस्टेंस लेवल के पास और पुल बैक के ऊपर, वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम पुट साइड के लिए बनेंगे। तो मैं अब समझाता हूँ। देखिए, अगर निफ्टी ओपन होता है वन मिनट में और पहले बाइंग की रैली देता है और फिर यहाँ पे आकर स्टॉप लॉस हिट करता है, अगर उसे ऊपर जाना है तो थोड़ा नीचे आएगा, फिर इस लेवल को ब्रेक करेगा, दोबारा इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है और ऊपर जा रहा है, तो हमें समझ में क्या आ रहा है कि यहाँ पे बायर स्ट्रांग है, तो हम यहाँ पे कॉल साइड पे एंट्री लेंगे। अब ये जो पैटर्न है, एक तो यहाँ बीच में पुल बैक के नीचे या फिर सपोर्ट लेवल के पास अगर बनेगा तो ज़्यादा स्ट्रांग होगा, ठीक है। अगर देखिए वन मिनट में निफ्टी ओपन होता है, ऊपर जाता है, इस तरीके से स्टॉप लॉस हिट करता है, अब उसे नीचे आना है तो थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, अब इस लेवल के पास नहीं जा पा रहा है तो दोबारा नीचे, और इस लेवल को ब्रेक ना कर, करता नहीं है तो यहाँ पे देखिए हमें सप्लाई साइड पे मिलेगा। अब ये जो पैटर्न बना है वो रेजिस्टेंस लेवल के पास या फिर इस पुल बैक के ऊपर, ऊपर मतलब 75% यहाँ पे बनना चाहिए। यहाँ पे बनेगा तो कोई फ़ायदा नहीं है, मतलब उसमें ज़्यादा पावर नहीं होगी, ठीक है, उसमें बायर भी ज़्यादा एक्टिव होंगे, सेलर भी ज़्यादा, लेकिन इधर ज़्यादा एक्टिव होंगे। उसका जो रीज़न है साइकोलॉजी, वो मैं डिमांड और सप्लाई जब सीरीज़ बनाऊंगा ना तो उसमें एक्सप्लेन करूंगा। वो सीरीज़ जल्दी आने वाली है, जैसे ही हमारे 200 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे हम वो सीरीज़ लेके आने वाले हैं। तो अगर आपको वो सीरीज़ जल्द से जल्द देखनी है और अभी आप इस वीडियो पे नए हो और आपने सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका एक सब्सक्रिप्शन हमें 200 सब्सक्राइबर तक लेके जाएगा और जल्द से जल्द वो सीरीज़ आपको देखने को मिलेगी। उस सीरीज़ को देखने के बाद आपके माइंड के जो मार्केट के बारे में जो भी आपके क्वेश्चंस हैं बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और आप अच्छी तरीके से कॉन्फिडेंस से मार्केट में ट्रेड ले सकोगे और लॉस क्या होता है ये आप भूल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो पैटर्न निकाल के बता दिए। अगर देखिए वन मिनट में ऊपर बाय होता है और अब नीचे नहीं आ रहा है, फिर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर चला जाता है, और अगर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा है फिर ऊपर जा रहा है, तो आप तुरंत यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। हमें यहाँ पे क्या पता चल रहा है कि बायर स्ट्रांग है और सेलर वीक है। अब ये जो पैटर्न है वो पुल बैक के नीचे या फिर सपोर्ट लेवल पे बनना चाहिए। अब देखिए पुल बैक के ऊपर या फिर रेजिस्टेंस के पास अगर मार्केट ओपन होता है, वन मिनट में बाइंग की रैली देता है, फिर नीचे आता है, इस ओपनिंग लेवल के नीचे आता है और दोबारा ओपनिंग लेवल तक जाता है, लेकिन ऊपर नहीं जा पा रहा है, उस लेवल को ना ब्रेक करते हुए अगर नीचे आ रहा है तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे पुट साइड पे जाना चाहिए और सप्लाई शुरू, ठीक है।
और ये पैटर्न पुल बैक के ऊपर या फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल पे बनना चाहिए। देखिए आपको पैटर्न हो, CANDLESTIK PATTERN हो या फिर ये इस तरीके से पैटर्न हो, सिर्फ पता होने से कोई फ़ायदा नहीं है। मैं हमेशा अपने CANDLESTIK PATTERN के सीरीज़ में कहता हूँ कि आपको उसके बारे में सिर्फ पता चलने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। वो पैटर्न कहाँ पे बन रहा है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। देखिए अब यहाँ पे मैंने चार पैटर्न आपको समझा दिए। अगर मार्केट वन मिनट में ओपन होता है और पहले बाइंग के रैली देता है तब। अब देखिए अगर मार्केट ओपन होता है, कहीं पे भी ओपन हो और वन मिनट में ओपन होता है और पहले सेलिंग का रैली देता है और अगर दोबारा यहाँ तक जाता है, स्टॉप लॉस हिट करवाता है। अब अगर उसे नीचे आना है तो थोड़ा नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा। अब इस तरीके से इस लेवल को अगर ब्रेक नहीं कर पा रहा है ऊपर जाके तो हमें यहाँ पे सप्लाई कंटिन्यू होता हुआ दिखाई देगा। अब ये जो पैटर्न है वो रेजिस्टेंस लेवल के पास हमें बनता हुआ दिखाई देना चाहिए पुल बैक के ऊपर, ठीक है। अब दूसरा, अगर यहाँ पे जाता है स्टॉप लॉस हिट करता है, ठीक है, अगर उसे ऊपर जाना है तो नीचे आएगा, फिर इस लेवल को ब्रेक करेगा, फिर इस लेवल को नीचे की तरफ नहीं ब्रेक कर सकेगा और ऊपर जा रहा है तो हमें इसे क्या करना चाहिए, कॉल साइड पे जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बायर ज़्यादा पावरफुल है, सेलर वीक है और ये जो पैटर्न है वो सपोर्ट लेवल पे या फिर इस पुल बैक के नीचे बनेगा तो ज़्यादा स्ट्रांग होगा। अब तीसरा देखिए यहाँ पे नीचे आ रहा है, ऊपर नहीं जा पा रहा है, हमारे जो ओपनिंग लेवल है उसे ब्रेक नहीं कर पा रहा है, वहीं से नीचे आ रहा है, फिर ऊपर नहीं जा रहा है और नीचे आ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि सेलर स्ट्रांग है, बायर वीक है, तो यहाँ पे सप्लाई शुरू हो गया। अब ये पैटर्न पुल बैक के ऊपर या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास बनना चाहिए, तो हम पुट साइड पे एंट्री लेंगे। अब देखिए तीसरा, अगर सेलिंग देता है फिर ऊपर जा रहा है, ओपनिंग लेवल को ब्रेक कर रहा है, फिर ओपनिंग लेवल के नीचे नहीं आ रहा है और इस तरीके से ऊपर जा रहा है, तो हमें यहाँ पे क्या दिखाई देगा, बायर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो हम कॉल साइड पे जाएंगे। अब ये पैटर्न हमें सपोर्ट लेवल पे या फिर पुल बैक के नीचे बनता हुआ दिखाई देना चाहिए, तभी ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने साइकोलॉजी लेवल पे समझा दिया, सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल पे आपको समझा दिया, ठीक है, पैटर्न बना के आपको मैंने समझा दिया कि किस तरीके से हमें ट्रेड करना चाहिए मार्केट में। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आप कल देखिए इस तरीके से पैटर्न बन, बनने दीजिए, वहाँ पे वेट कीजिए, पेशेंस रखिए, ट्रेड करना चाहिए हम सभी को, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको प्रॉफिट और लॉस बुक करने में परेशानी होती है, बहुत सारे दोस्तों को समझ में नहीं आता है कि कब, तो माइंड जो है हमारा वो बहुत ही, आ, मतलब बहुत ही फास्ट होता है। तो एक सेकंड में एक बार एक विचार करता है, दूसरे सेकंड में दूसरा विचार करता है। अगर हमें उसे ट्रेन नहीं किया तो वो डिज़ास्टरस बन जाता है। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए कि उसे अपने हिसाब से ढल, ढलवाना चाहिए, मतलब आपको क्या करना चाहिए कि उसे 25 पॉइंट 50 पॉइंट ऐसे टारगेट दे देने चाहिए। अगर आप इस तरीके से टारगेट नहीं दोगे तो वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे आपकी डिसीजन होगी, ठीक है। तो इसलिए देखिए डिसीजन मेकिंग प्रॉफिट लेने में, लॉस को बचाने में किस तरीके से लेना है, उसके लिए मैंने एक खास वीडियो बनाया है जो मैं आउटरो में रख रहा हूँ। हमारे जो नए दोस्त हैं जो आज ही हमारे चैनल पे आया है या फिर पहले भी आए हैं और उन्होंने वो वीडियो नहीं देखा होगा, तो मैं आउटरो में वो वीडियो रख रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आप वो लोग वो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करते हुए देखोगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, जल्दी इस तरीके के अच्छे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात होगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye दोस्तों।